हेलो यूट्यूब फैमिली, मैं सभी लोगों का स्वागत करती हूँ आप ही के चैनल Patna ki Asha में। आज मैं आपको देखिए आलू और काले चने की सब्ज़ी बनाना बतलाऊँगी। आलू मैं देखिए दो चार ले ली हूँ। अब दो ही आलू से हालाँकि मैं बनाऊँगी। दो आलू को इस तरीके से आप अच्छी तरीके से छील लें। और छीलने के बाद इसे थोड़ा सा मोटा मोटा में ही काटें, क्योंकि मैं इसे चने के साथ कुकर में बनाऊँगी। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें फ्रेंड। देखिए मैं दो ही आलू का बनाऊँगी। दो आलू मैं ले ली हूँ और दो प्याज, तीन प्याज ली हूँ। एक प्याज मैं मसाला में पीसूँगी, दो प्याज से मैं सब्ज़ी बनाऊँगी। देखिए प्याज को आप छील लें अच्छी तरीके से, उसके बाद इसे मसाला में डालना है। तो थोड़ा मोटा मोटा ही काटे, इसे तो हमें पीसना है। और जो हम सब्ज़ी जिससे बनाएँगे, देखिए ये काली चना है, ये लहसुन है, जीरा है, दो आलू, प्याज। मैं इनसे आपको आज की रेसिपी जा रही हूँ बतलाने। प्याज को आप काट लें। आप प्याज को काटने के बाद मैं कुकर में आपको बताऊंगी चने की सब्ज़ी कैसे बनाएं। बहुत अच्छी तरीके से, लाजवाब, बहुत टेस्टी। अब मैं वो मैं प्याज जो काटी वो मैं फ्रेंड मसाला में पीसूंगी, इसीलिए मैं पतला पतला मोटे मोटे टुकड़ों में काटी हूँ। ये हमें सब्जी में डालना है, इसलिए मैं थोड़ा सा इसे पतला पतला काटूंगी। इस तरीके से हमें काट लेना है सारे प्याज को। पतले पतले प्याज को अच्छी तरीके से काट लें। आलू को भी मैं चार भाग में ही काटूंगी। देखिएगा मैं आलू कैसे काटूंगी। तो प्याज हमारा कट चुका है और एक प्याज मैं लूँगी। तो एक प्याज है, एक प्याज और। देखिए आलू को मैं चार टुकड़ा करूँगी, ज़्यादा पतला पतला ना करें आलू को, मोटा मोटा में ही काटना है हमें, चार टुकड़ों में कर लें आलू। आप चाहे फ्रेंड तो इसे, इस आलू को उबाल के भी बना सकते हैं, पर मैं कच्चे आलू का ही बनाना बतलाऊंगी। अब देखिए हमारा कुकर में हम तेल रख चुके हैं, ऑयल। अब मैं इसमें थोड़ा सा जीरा फ़ोरन में डालूंगी, जीरा, तेज़पत्ता और सूखी मिर्च, ये सब मैं देखिए दो मैं बड़ी इलायची डाली हूँ, दो लौंग डाली हूँ। गरम मसाला में मैं दो लौंग बड़ी वाली, दो लौंग डालना है और दो बड़ी इलायची डालना है। तेज़पत्ता ले लें दो से चार, दो सूखी मिर्च ले लें। आप सबको अच्छी तरीके से भून लें। जब ये अच्छी तरीके से लगे कि ये सुनहरा कलर का हो गया है तो आप इसमें प्याज डालें।
प्याज डालें और प्याज और मैं प्याज देखिए डाल रही हूँ। प्याज और आलू को मैं एक ही साथ अच्छी तरीके से भूनूँगी। मैं दो ही प्याज ली हूँ फ्रेंड, आप चाहे तो ज़्यादा भी ले सकते हैं। अब देखिए मैं ये दो आलू जो काट के रखी थी, मैं ये आलू भी इसमें डाल रही हूँ। अब मैं आलू और प्याज को बहुत अच्छी तरीके से भून लूँगी। देखिए हमें इस तरीके से भूनना है, बहुत अच्छी तरीके से इसे भूने पाँच से दस से पंद्रह मिनट आप इसे अच्छी तरीके से भूनें। जब ये सुनहरा कलर का हो जाएगा तभी मैं इसमें कुछ डालूँगी। अभी ये इसी तरीके से थोड़ा देर थोड़ा देर भुनाएगा। देखिए, अब देखिए मैं मसाला तैयार कर चुकी हूँ। मसाला मैं आपको दिखा ही चुकी थी कि मैं क्या क्या ली हूँ। अब मैं ऊपर से हल्दी डालूँगी, सूखी मिर्च मिर्च का पाउडर यूज करूँगी। मिर्च आप अपने हिसाब से ले फ्रेंड, अगर ती, तीता खाना है तो थोड़ा ज़्यादा ले, नहीं खाना है तो थोड़ा कम ले। और नमक मैं डालूँगी मसाला में ही। और उसको अच्छी तरीके से देखिए ये हमारा आलू और प्याज भुंजा चुका है। अब मेरा ये आलू प्याज बहुत अच्छी तरीके से भून चुका है। अब मैं इसमें मसाला डाल सकती हूँ। जब मैं डाली थी तब देखिए ये कैसा था, अब ये भूनने के बाद देखिए ये कैसा है। देखिए मैं मसाला इसमें डाल चुकी हूँ। अब अच्छी तरीके से इसे आप भूनें। जब ये अच्छी तरीके से भुना जाए तब फिर मैं इसमें चना डाल के फिर मैं इसे अच्छी तरीके से भूनूँगी। देखिए मसाला डालने के बाद कुछ इस तरीके का दिखेगा ये हमारा रेसिपी, चने आलू की सब्ज़ी। अगर आप लोग को हमारा वीडियो अच्छा लग रहा हो फ्रेंड तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, सपोर्ट करें। अब बेल आइकन का बटन आए उसे भी प्रेस करें। देखिए हमारा ये अच्छी तरीके से भुना चुका है। अब मैं इसे और थोड़ी देर भूनूँगी। जब मुझे लग, जब देखिए तेल छोड़ने लगे मसाला तो समझिए कि आपका अच्छी तरीके से ये भुना चुका है। पर मैं और थोड़ा इसके पाँच मिनट इसे और मैं दूँगी समय, इसे और थोड़ी देर पाँच से दस मिनट में भूनूँगी। अब देखिए ये ये भुंजा चुका है, लगभग लगभग भुंजा चुका है और ये थोड़ा देर भुंजाएगा। अब मैं देखिए इसमें चना डाल रही हूँ। चना मैं उबाल के नहीं रखी हूँ फ्रेंड, मैं कच्चा चना से ही बना रही हूँ। मैं चना को उबाल के नहीं बना रही हूँ। आप डायरेक्ट चना को रात में भिगो के रखें और सुबह में उसकी आप सब्ज़ी बना सकते हैं। देखिए मैं उसी तरीके से बना रही हूँ। मैं रात में इसे पानी में भिगो के रखी थी, सुबह मैं इसे निकाल के अच्छी तरीके से दो से तीन बार आप धो लें। और धोने के बाद इसे आप इस तरीके से बना सकते हैं।
अब मैं इसे और पाँच मिनट अच्छी तरीके से भूनूँगी फ्रेंड। भूनने के बाद मैं इसमें पानी आप एक गिलास से ज़्यादा ना डालें, थोड़ा उस तरीके एक गिलास डालने से होगा आपका सब्ज़ी बहुत अच्छा ग्रेवी आएगा और ज़्यादा डालेंगे तो पानी अलग और चना अलग हो जाएगा। इसीलिए पानी इसमें बहुत हिसाब से डालें। देखिए इस तरीके से हमारा, देखिए कितना सुंदर लग रहा है। इस तरीके से आप इसे बहुत अच्छी तरीके से भून लें। देखिए अब मैं इसमें पानी हो सके तो डाल, डालूँगी। मुझे ये देखिए लग रहा है भुना चुका है। ये तेल भी देखिए अलग से दिख रहा है हमें। तो मैं इसमें पानी एक गिलास डाल ही दूँगी और डाल के मैं कुकर में सीटी लगाऊँगी। देखिए ये पानी जो है फ्रेंड, मैं इसमें थोड़ा सा आप चिकन मसाला और थोड़ा सा गर्म मसाला मिला के मैं घोल बना ली हूँ। एक एक गिलास पानी में और मैं वही पानी इसमें डालूँगी। मैं सूखा मसाला नहीं यूज़ की हूँ। मैं उसी एक चम्मच आप चिकन मसाला ले लें और थोड़ा सा गरम मसाला ले लें, हाफ़ चम्मच। और ये दोनों को एक गिलास पानी में घोल लें। और घोलने के बाद देखिए मैं वही पानी इस सब्ज़ी में डाली हूँ। और नमक थोड़ा सा और ऊपर से आप ले लें, क्योंकि पानी में डाली हूँ तो नमक कम हो सकता है, इसलिए नमक आप अपने हिसाब से लें। देखिए हमारा सब्ज़ी बनने के बाद कुछ इस तरीके का दिखेगा। देखिए कितना खूबसूरत, कितना कलर, लाल कलर। मैं कोई कलर का यूज़ नहीं की हूँ फ्रेंड, आपके सामने बनाई हूँ। देखिए हमारा सब्ज़ी कितना खूबसूरत लग रहा है। इस तरीके से आप बनाएं ये रेसिपी, बहुत अच्छी, बहुत लाजवाब। अगर हमारा वीडियो आपको, अगर आपको अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मिलती हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में फ्रेंड, थैंक यू. देखिए हमारा सब्ज़ी इस तरीके का।